नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के मुख्य समाचार के इस वीडियो में, जहां हम आपके लिए हर दिन लेकर आते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। एक एक करके 50 बड़ी खबरों को सिर्फ 10 मिनट में जानेंगे। वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। साथ ही आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दे। साथ ही वीडियो के नीचे दिए गए इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा ले और इस घंटी को भी दबाए ताकि आपको दिन भर की बड़ी खबरों की जानकारी लगातार मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। तो ओमिक्रॉन वेरिएंट का डर, हैदराबाद के अस्पतालों में अवैध रूप से बूस्टर डोज ले रहे हैं लोग, साइड इफेक्ट भी आया सामने। जी हां, देश में कोविड 19 के ओमिक्रॉन वेरिएंट के बढ़ते मामलों ने लोगों की चिंता बढ़ा दी है। इसी चिंता के कारण हैदराबाद में कुछ लोगों ने निजी अस्पतालों में अवैध रूप से वैक्सीन की बूस्टर डोज ले रहे हैं, जिसके बाद गंभीर साइड इफेक्ट्स भी सामने आए हैं। अभी तक सरकार ने बूस्टर डोज लेने को लेकर कोई भी निर्देश जारी नहीं की है। डॉक्टर्स ने कहा कि कुछ लोगों ने कॉकटेल भी ले लिया है, जिसमें कोविशील्ड और कोवैक्सीन की दो दो डोज शामिल है। एक रिपोर्ट के मुताबिक बूस्टर डोज लेने वालों में सबसे ज्यादा संख्या राजनेता, हेल्थ केयर वर्कर्स, पुलिसकर्मी और व्यवसायियों की है। विशेषज्ञों ने चेतावनी दी है कि बिना गाइडलाइन के इस तरह बूस्टर डोज लेने से स्वास्थ्य पर गंभीर प्रभाव पड़ सकता है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो पैकेट पर दो तरह से लिखी जाएगी रेट, एमआरपी के साथ यूनिट प्राइस भी लिखना होगा। 1 अप्रैल 2022 से लागू होगा नया नियम। जी हाँ, अब हर पैकेट बंद सामान की दो तरह से रेट लिखी जाएगी। एक रेट अधिकतम खुदरा मूल्य की होगी तो दूसरी रेट यूनिट प्राइस की होगी। यानी कि 5 किलो के आटे का पैकेट है तो उस पर 1 किलो आटे की रेट भी लिखी जाएगी। इससे ग्राहकों को अंदाजा लग जाएगा कि बाकी कंपनियों की तुलना में वे कितना महंगा या सस्ता सामान ले रहे हैं। यह नया नियम 1 अप्रैल 2022 से लागू होने जा रहा है। ग्राहक इसे प्रति यूनिट का दाम आसानी से जान सकेंगे। खाद्य उपभोक्ता मंत्रालय ने इसके लिए लीगल मेट्रोलॉजी रूल्स 2011 में संशोधन किया है। इस नए नियम के मुताबिक कंपनियों को पैकेज्ड आइटम पर यूनिट सेल प्राइस भी लिखना जरूरी होगा। इससे ग्राहकों को खरीदारी पर नफा नुकसान की जानकारी आसानी से मिल सकेगी। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो उत्तर प्रदेश में 1 जनवरी से बुजुर्गों और महिलाओं को मिलेगी डबल पेंशन, 86 लाख लाभार्थियों को मिलेगा फायदा। जी हां, उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने गरीब बुजुर्गों और निराश्रित महिलाओं को खुशखबरी दी है। योगी सरकार अब 1 जनवरी से 86 लाख लाभार्थियों को दोगुनी यानी कि एक हजार रूपए प्रति माह पेंशन देगी। इसका शासनादेश जारी हो गया है। हाल ही में सदन में पेंशन पाँच सौ रूपए से बढ़ाकर एक हजार रूपए यानी कि दोगुना करने का ऐलान किया गया था। सरकार अब निराश्रित महिलाओं, वृद्धों, दिव्यांगजनों को हर माह अब पाँच सौ रुपए की जगह एक हजार रुपए पेंशन देगी। समाज कल्याण विभाग के शासनादेश में कहा गया है कि कोविड महामारी के दौरान महंगाई और मुद्रास्फीति संबंधी मुद्दों को ध्यान में रखते हुए वृद्धा पेंशन बढ़ाए जाने का निर्णय लिया गया है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो शहरों को स्लम मुक्त बनाने के लिए किराया कानून में संशोधन, प्रवासी मजदूरों को सस्ते किराए के मकान मुहैया कराएगी सरकार। जी हां, देश के छोटे बड़े शहरों में बढ़ते स्लम पर काबू पाने और महानगरों को स्लम मुक्त कर सुंदर बनाने की योजना पर तेजी से काम शुरू हो गया है। इसके पहले चरण में प्रवासी मजदूरों को सस्ते किराए के मकान मुहैया कराए जाएंगे, जिसके लिए कई शहरों में ऐसे भवनों का निर्माण कार्य चालू हो गया है और योजना को अमली जमा पहनाना शुरू कर दिया गया है। इसी क्रम में सरकार ने किराया कानून में संशोधन कर उसे किराएदार और मकान मालिकों के हितों के अनुकूल बना दिया है, ताकि मकान को किराए पर देने में कोई दिक्कत न आए। वर्ष दो तक स्लम मुक्त शहर के सपने को पूरा करने के लक्ष्य हैं। शहरों में हर एक को मूलभूत जरूरतों को पूरा करने वाला पक्का आवास देने के साथ उसे बेहतर जीवन यापन की सुविधा उपलब्ध कराना उद्देश्य है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो भारत पहुँची मिसाइल सिस्टम एस फोर की पहली खेप, चीन और पाकिस्तान से लगी सीमा पर होगी तैनाती। जी हाँ, रूसी मिसाइल सिस्टम एस फोर की पहली खेप भारत पहुँच चुकी है। जल्द इसकी दूसरी खेप भी आ सकती है। डिफेंस एक्सपर्ट्स का अनुमान है कि इस मिसाइल सिस्टम को पश्चिमी सीमा के करीब तैनात किया जाएगा, जहाँ से यह पाकिस्तान और चीन के साथ पश्चिमी और उत्तरी सीमाओं के खतरों से निपट सकता है। रूस और भारत ने अक्टूबर 2018 में एस फोर की सप्लाई को लेकर डील की थी। इस बीच रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से फोन पर बात की। इस बारे में प्रधानमंत्री ने सोशल मीडिया पर लिखा कि हम फर्टिलाइजर की सप्लाई समेत दोनों देशों के बीच सहयोग बढ़ाने पर सहमत हैं। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो पीएम किसान ट्रैक्टर योजना से होगा किसानों को बड़ा फायदा। ट्रैक्टर खरीदने पर मिलेगी पचास फीसदी सब्सिडी। जी हाँ, केंद्र सरकार पहले से ही कई योजनाओं के तहत किसानों की मदद कर रही है। अलग अलग योजनाओं से किसानों को लाभ पहुँचाने की कोशिश की जा रही है। ऐसे में पीएम किसान ट्रैक्टर योजना के तहत सरकार ने किसानों के लिए बेहद ही अहम फैसला लिया है। दरअसल किसानों को कृषि काम के लिए कई तरह की मशीनों की जरूरत पड़ती है। इसी जरूरत में ट्रैक्टर भी एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। हालाँकि भारत में कई किसान ऐसे हैं जिनके पास आर्थिक तंगी के चलते ट्रैक्टर नहीं है। ऐसे में किसानों की मदद के लिए केंद्र सरकार ने ट्रैक्टर खरीदने पर सब्सिडी देने की योजना शुरू की है। मोदी सरकार आपको पीएम किसान ट्रैक्टर योजना के तहत ट्रैक्टर खरीदने पर पचास फीसदी तक की सब्सिडी दे रही है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो राजस्थान में उड़ान योजना शुरू। देश का पहला राज्य जहाँ एक दशमलव बीस करोड़ महिलाओं और बालिकाओं को मिलेंगे मुफ्त सैनिटरी नैपकिन। जी हाँ, राजस्थान सरकार ने सूबे के लोगों के लिए उड़ान योजना शुरू की है, जिसके तहत अब 10 से 45 साल तक की एक दशमलव बीस करोड़ महिलाओं और बालिकाओं को निःशुल्क सैनिटरी नैपकिन वितरण किया जाएगा। बता दें कि राजस्थान यह पहल करने वाला देश का पहला राज्य है। योजना के तहत प्रदेश की एक करोड़ बीस लाख महिलाओं को लाभान्वित करना है। हालाँकि योजना के शुरुआती चरण में 28 से 30 लाख महिलाएँ और बालिकाओं को सैनिटरी नैपकिन वितरण किया जाएगा, जिसके लिए सरकार ने 200 करोड़ का बजट तय किया है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो अब घर की सुरक्षा के लिए सस्ती स्कीम लाएगी मोदी सरकार। बाढ़, भूकंप, आग से होगा बचाव, तीन लाख तक का मिलेगा कवरेज। जी हाँ, अपना घर हर इंसान का सपना होता है। हम बड़ी मुसीबत से जीवन भर की कमाई इकट्ठा करके अपना घर बनाते हैं और अगर बाढ़, भूकंप, आग लग जाए तो हमारी सालों की मेहनत एक झटके में खराब हो जाती है और हमारा घर बर्बाद हो जाता है। और मोदी सरकार आपकी इस समस्या का समाधान लाने वाली है। भारत सरकार अब घरों का बीमा कराएगी ताकि किसी आपदा में घर बर्बाद होने पर बीमा के पैसे की मदद से उसे दोबारा बनाया जा सके। केंद्र सरकार होम इंश्योरेंस स्कीम के जरिए प्राकृतिक आपदा जैसे बाढ़, भूकंप के दौरान लोगों के घरों को होने वाले नुकसान को कवर करने के लिए तीन लाख रुपए तक का इंश्योरेंस कवरेज देगी। इसके साथ ही तीन लाख रुपए तक कवरेज घर के सामानों का भी होगा और तीन तीन लाख रुपए तक का पर्सनल एक्सीडेंट कवर पॉलिसी लेने वाले परिवार के दो लोगों को दिया जाएगा। और अगली बड़ी खबर की बात, आम आदमी के लिए आई बड़ी खबर, आधार कार्ड से जुड़ेगा वोटर आईडी, जानिए लोकसभा में पास चुनाव सुधार बिल की पाँच बड़ी बातें। जी हाँ, अगर कोई व्यक्ति अपने वोटर कार्ड को आधार से जोड़ना चाहे तो वह जोड़ सकता है, लेकिन यह अनिवार्य नहीं होगा। वोटर आईडी को आधार से जोड़ने के मामले में सुप्रीम कोर्ट के निजता के अधिकार के फैसले को ध्यान में रखा जाएगा। बिल में प्रावधान है कि 18 साल के युवा साल में चार बार वोटर के रूप में अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। अभी साल में एक बार यानी एक जनवरी से पहले 18 साल के होने पर खुद को वोटर के रूप में रजिस्टर कराने का प्रावधान है, जिससे युवाओं को वोटर आईडी कार्ड जल्द बन सकेगा। इसके बाद पंजीकरण के लिए हर साल चार कट ऑफ तारीख एक जनवरी, एक अप्रैल, एक जुलाई और एक अक्टूबर तय कर दिया जाएगा। इससे लोग जल्द ही वोटर आईडी बनाकर जल्द वोट देने लग जाएंगे। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो देश को चूना लगा रही पान मसाला कंपनी पर शिकंजा, 400 करोड़ रुपए के काले कारोबार का हुआ खुलासा। जी हां, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने उत्तर भारत के एक पान मसाला उत्पादन समूह पर छापेमारी में 400 करोड़ रुपए से अधिक के बेनामी लेन देन पकड़े जाने की बात कही है। इनकम टैक्स विभाग ने कानपुर, दिल्ली, नोएडा, गाजियाबाद और कोलकाता में कंपनी के इकतीस परिसरों में छापेमारी की। यह समूह रियल एस्टेट बिजनेस भी करता है। शुरुआती आंकड़े 400 करोड़ से अधिक के बेनामी लेन देन की ओर इशारा कर रहे हैं। समूह पान मसाला की बेनामी बिक्री और रियल एस्टेट के बेनामी कारोबार से बड़ी रकम अर्जित कर रहा है। मुखौटा कंपनियों के माध्यम से पैसा वापस लाया जाता था। छापेमारी के दौरान बावन लाख रुपए कैश और सात किलो सोना भी बरामद किया गया है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो स्कूली बच्चे को मिड डे मील में अंडे दिए जाने का मुद्दा गरमाया। साधुओं और मठों ने की आंदोलन करने की घोषणा। जी हां, कर्नाटक में स्कूली बच्चों को मिड डे मील में अंडे दिए जाने के फैसले के खिलाफ साधुओं और मठों ने आंदोलन करने की घोषणा की है। ऑल इंडिया वेजिटेरियन फेडरेशन ने स्कूलों में बच्चों को अंडे दिए जाने के खिलाफ बेलगावी में विधानसभा चलो आंदोलन की अपील की है। फेडरेशन ने सरकार से अपील की है कि अंडे के बदले बच्चे को मल्टीविटामिन युक्त शुद्ध वेजिटेरियन खाना दिया जाना चाहिए। कर्नाटक सरकार ने हाल ही में कुपोषण से निपटने के लिए कुछ जिलों के सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों में छात्रों के लिए अंडे देने का फैसला किया था। इस बीच लिंगायत, जैन, ब्राह्मण जैसे समुदाय से संबंधित प्रसिद्ध मठ और दूसरे धार्मिक संस्थान इसका विरोध कर रहे हैं। वैसे दोस्तों, आपकी क्या राय है, बच्चों को स्कूल में खाने में अंडे देना चाहिए या नहीं, नीचे कमेंट में जरूर बताएं। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो स्वच्छ भारत मिशन के दूसरे चरण में देश में बनेंगे इक्यावन लाख टॉयलेट, दो लाख गांव में होगी कचरा प्रबंधन की व्यवस्था। जी हां, मोदी सरकार के स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के पहले चरण का शौच मुक्त गांवों का सपना साकार होता हुआ नजर आ रहा है। अब इस उपलब्धि को बरकरार रखने के लिए दूसरे चरण में देश भर के करीब इक्यावन लाख नए घरेलू शौचालयों का निर्माण किया जाएगा। राष्ट्रीय योजना मंजूरी समिति ने मिशन के दूसरे चरण में इक्यावन लाख घरेलू शौचालय के अलावा करीब एक लाख सामुदायिक स्वच्छता कॉम्प्लेक्स, करीब दो लाख गांव में ठोस कचरा प्रबंधन योजना, एक लाख बेरासी हजार गांव में ग्रे वाटर मैनेजमेंट प्रोजेक्ट, करीब पच्चीस सौ ब्लॉक में प्लास्टिक कचरा प्रबंधन यूनिट और तीन सौ छियासी जिलों में गोबर धन प्रबंधन संयंत्र लगाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। इस योजना के तहत कोशिश की है कि रसोई और स्नानाघर से निकलने वाले ग्रे वाटर को रिसाइकिल होने के बाद कृषि या कॉमर्शियल क्षेत्रों में इस्तेमाल किया जा सके है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो ओमिक्रॉन के डेल्टा वेरिएंट से कम खतरनाक होने का कोई सबूत नहीं, दोबारा संक्रमण का खतरा पाँच दशमलव चार गुना अधिक यूके स्टडी। जी हां, ब्रिटेन में किए गए एक अध्ययन के अनुसार इस बारे में कोई सबूत नहीं है कि कोरोना वायरस का ओमिक्रॉन वेरिएंट डेल्टा स्वरूप की तुलना में कम खतरनाक है। इस अध्ययन में यह भी पाया गया है कि नया वेरिएंट पिछले संक्रमण या वैक्सीन की दोनों डोज से मिली इम्यूनिटी को बड़े पैमाने पर चकमा देता है। अनुसंधानकर्ताओं द्वारा किए गए अध्ययन में अनुमान लगाया गया है कि ओमिक्रॉन वेरिएंट से फिर संक्रमित होने का जोखिम डेल्टा स्वरूप की तुलना में पाँच दशमलव चार गुना अधिक है। उन्होंने कहा कि इसका मकसद यह है कि पिछले संक्रमण से मिली सुरक्षा को ओमिक्रॉन उन्नीस प्रतिशत तक कम कर सकता है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो प्रदूषित हवा में कसरत करना दिमाग को करता है बीमार। रिसर्च में हुआ बड़ा खुलासा। जी हाँ, गंभीर वायु प्रदूषण के दौरान भी आप अपनी एक्सरसाइज को कम नहीं करते हैं तो आपको थोड़ा सावधान हो जाने की जरूरत है। हाल ही में किए गए एक शोध में पाया गया है कि जो लोग गंभीर वायु प्रदूषण के बीच भी काफी मेहनत का काम या एक्सरसाइज जैसे जॉगिंग, क्रिकेट, बैडमिंटन आदि खेलते हैं, उनकी सेहत पर इसका अच्छा असर होने के बजाय आने वाले दिनों में उन्हें इसके गंभीर परिणाम झेलने पड़ सकते हैं। खासतौर पर ऐसे लोगों को दिमाग की गंभीर बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। अध्ययन में पाया गया है कि वायु प्रदूषण के दौरान ज्यादा एक्सरसाइज करने से आपका दिमाग तेजी से बूढ़ा होने लगता है। दोस्तों, आज की खबरों में बस इतना ही। इसी तरह हर रोज काम की खबरें जानने के लिए आप हमेशा हमारे साथ जुड़े रहें। हमारे साथ जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा लें और साथ इस घंटी को भी दबाएं ताकि आपको हर खबर की सटीक जानकारी मिल सके। जय हिंद, जय भारत।